1925 से 1964 तक। 10 अक्टूबर 1964 को मुंबई के पेडर रोड स्थित अपने किराए के अपार्टमेंट में बिस्तर पर मृत पाए गए थे। कहा जाता है कि वे शराब में नींद की गोलियां मिलाकर ले रहे थे। किशोर कुमार 1929 से 1987 तक। 13 अक्टूबर 1987 के दिन हार्ट अटैक के चलते मुंबई में उनका निधन हो गया था। विद्या सिन्हा 1947 से 2019 तक। विद्या सिन्हा की 15 अगस्त 2019 को मौत हो गई। वह लीवर और हार्ट संबंधी कई परेशानियों से जूझ रही थीं। शशि कपूर 1938 से 2017 तक। शशि कपूर का निधन उनासी साल की उम्र में लंबी बीमारी के बाद हो गया। rajesh khanna 1942 से 2012 तक। दिग्गज अभिनेता rajesh khanna का निधन 2012 में कैंसर से उत्पन्न स्वास्थ्य जटिलताओं के कारण हुआ था। विनोद खन्ना 1947 से 2017 तक। 27 अप्रैल 2017 को विनोद खन्ना को ब्लड कैंसर की वजह से दुनिया को अलविदा कह दिया। फिरोज खान 1939 से 2009 तक। फिरोज खान का निधन उनहत्तर साल की उम्र में लंग कैंसर के चलते हुआ था। अमजद खान 1943 से 1992 तक। उनचास साल की उम्र में हार्ट अटैक से उनका निधन हो गया था। राजकुमार 1926 से 1996 तक। 3 जुलाई 1996 को गले के कैंसर से निधन हो गया। संजीव कुमार 1938 से 1985 तक। 6 नवंबर 1985 को 47 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया था। दिलीप कुमार 1922 से 2021 तक। वह टेस्टिकुलर कैंसर और फुफ्फुस बहाव के अलावा कई उम्र से संबंधित बीमारियों से पीड़ित थे। सुनील दत्त 1929 से 2005 तक। सुनील दत्त की मृत्यु 25 मई 2005 में हार्ट अटैक के कारण मुंबई के बांद्रा में 75 साल की आयु में हुई। इरफान खान 1967 से 2020 तक। उन्हें न्यूरोएंडोक्राइन ट्यूमर नाम की खतरनाक बीमारी थी। अमरीश पुरी 1932 से 2005 तक। उन्हें एक तरह का ब्लड कैंसर ने जकड़ा, जिससे बाहर निकलना नामुमकिन था। ऋषि कपूर 1952 से 2020 तक। ऋषि कपूर ने कैंसर से लड़ते हुए 30 अप्रैल 2020 में दुनिया को अलविदा कहा था।
राज कपूर 1924 से 1988 तक। डॉक्टर्स ने बताया कि उन्हें निमोनिया हो गया है, वह कोमा में चले गए हैं। 2 जून 1988 को राज कपूर ने हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह दिया। शम्मी कपूर 1931 से 2011 तक। शम्मी कपूर 14 अगस्त 2011 को क्रॉनिक किडनी फेल्योर के कारण यह दुनिया छोड़ गए। राजेंद्र कुमार उन्नीस सौ उनतीस से 1999 तक। अपने इकहत्तरवें जन्मदिन से ठीक आठ दिन पहले कैंसर से पीड़ित हो गए।